मानी मुख मत्री जी और सिक्षा मत्री आज सम्वेदन सीलता की बात करते हैं सम्वेदन सिक्षकों को सम्वेदना सिखा रहे हैं सिक्षकों को सम्वेदना बता रहे हैं करूना महामारी में सम्वेदना को ले करके कई बार उन्होंने ब्यान दिया है लेकिन आज मैं जहां तक समझ रहा हूँ कि सम्मेदना किनकी मर गई है आप हम सभी लोग देख रहे हैं इस चीज़ को एक तरफ आप देखिए कि बिहार सरकार के जो मंत्री हैं बिधायक हैं उनकी सुदूर में कोटा में रहने वाले लोगों का जो बच्चे हैं उन्हें विशेस आदेश के तहट बुला लिया जाता है वहीं कितने ही सारे मजदूर और अन्बच्चे वहाँ फसे हुए हैं और वो सरकार समझ बेदना की बात करती है वो सरकार समझ सिर्था की बात करती है तो मैं आज इसी संदर में अपनी बातों को रखूँगा मैं संजीर समीर चौपाल सबान में आप सभी का हादिक स्वागत करता हूँ दोस्तों आज आप लोगों ने देखा कि बिहार सरकार की जो समझ बेदना है वह कितनी निमतम इस्तिती पर चली गई है जिसका कोई बखाने नहीं किया जा सकता है एक तरव बिहार सरकार एक आशा कर्च करता कि जो मिर्टी हो जाती है तो उसके लिए उनके द्वारा सम्मेदना बेक्त की जाती है हाला कि मैं उनके इस सम्मेदना ब्यक्त करने पर प्रस्ट नहीं खरा कर रहा हूँ हमारी भी सम्मेदना उस आसा कच करता के साथ है मेरा प्रस्ट निया है कि बिहार में मात्र दो करोना मरीज ऐसे हैं जिनकी मिर्ति हुई है उनके उपर भी उनोंने सम्मेदना ब्यक्त किया एक आसा कर्च करता पर भी सम्मेदना ब्यक्त किया लेकिन कितना दुरभाग है इस राज का इस देश का कि जहां के मुख मंत्री और अन मंत्रियों स्वास्त मंत्री सभी लोगों का सम्मेदना ही मर चुका है चल रहा है और आज के दिन तक सिक्चक गिंती करना ही भूल चुके हैं रोज कोई ऐसा दिन नहीं होता है जिस दिन एक सिक्चक दो सिक्चक की मिर्तिव हो जा रही है यानि कि आप समझ सकते हैं कि जहां तक हम लोगों के पास रिपोर्ट आई है बजापता नामभाई रिपोट आया है लगभग संतावन सिख्छकों की मिर्थिव हो चुकी है अब तक लेकिन बिहार सरकार की संबेदना देखिए कि उनकी संबेदना इतनी है कि उन्होंने आज तक एक सिख्छक के मिर्थिव पर भी सोक ब्यत्त नहीं किया और वे संबेदना की बात करते हैं वे सिख्छकों को संबेदना सिल्ता की पाठ पढ़ा रहे हैं वो सिख्छक को अपने राश निर्मान के काम में होना चाहिए जिस सिख्छक को अपने कार्जों में तलीन होना चाहिए आज मजबुरन उन्हें सर को पायाना परा ये किसकी देन है आज हर्ताल का ऐसा नहीं है कि पहला दिन है हर्ताल ये बिगत एक साल से चल रहा है पड़किरियां एक साल से चल रही है आपको याद होगा कि जुलाई में पहला अंदोलन हुआ था और उसमें विहाज सरकार की द्वारा लाठियां चटकाई गई पथर कार्टर केनन का प्रयोक किया गया आशू गष छोड़े गए और वही सरकार आज सम्वेधना की बात कर रही है उससे मैं आपको बता दें कि सिक्षक दिवस के दिन 5 सितंबर के दिन 5 सितंबर के दिन गांधी मैदान की मांग की गई थी संगों के द्वारा और उसे बुक करन न हो सके दूसरी और जब सिक्षक समथने ने अपना कार्ज करम कहीं और रखा उसे भी सिल कर दिया गया और वह सरकार आज सम्वेधना की बात कर रही है तो मुझे हास्यात्पत लगता है कि सिक्षा मंत्री जी और मुख मंत्री जी आप लोग याब बताइए कि आप कौन सा सम्वेधना का पालन कर रहे हैं सिचको को आंदोलन करने से रोक रहे हैं सिचको के जो मूल मांग हैं उनको नहीं सुन रहे हैं तो आप किस सम्वेधना की बात कर रहे हैं यह हम लोग के समझ से परे हैं साथियो मैं आम जंता से भी अपील करना चाहता हूं क्या सिचको की प्रवास क्या पेठ नहीं हैं आप पधानमंत्री और पूरे देश में जो भी इस महामारी से उन्हें पैसा देने के लिए शरकारों को पैसा रिलिज किया है और कोई भी भूख से न मरे इसके लिए प्रधान किया गया है लेकिन सिवशकों को क्या मिला सिख्षक हरताल पर थे पहले से हरताल पर थे ना उनसे वारता की जा रही है ना उनकी कोई सुनवाई की जा रही है आप इससे स्वैम समझ सकते हैं जब एक कोई मुख मंतरी के पिता जिद्ध देत करते हैं उनके लिए संवधना उनकी परकट हो जाती है लेकिन सिख्षक के लिए कोई संवधना नहीं है प्रण्टाइन सेंटर पर सिख्षक की मिट्टिव करेंट लगने से हो जाती है आपने संवेदना तक्व्यक्त नहीं किया तो इसे क्या कहा जाए क्या यहाँ आपकी संवेदन सिलता इसको कहा जाएगा या संवेदन हिंता कहा जाएगा आप स्वय निधान किजिए नितिस बाबू और किस्ननदन बाबू आप लोग सिर्फ और सिर्फ सिख्षकों को पेरने का काम कर रहे हैं उन्हें परसान करने का काम कर रहे हैं संगठनों से बारता नहीं करना यह क्या दर्साता है एक तरफ आप लोग मचली का भोज कायोजन करते हैं दुसरे तरफ दुसरे तरफ आप सिख्षकों से लोकडाउन की बात करके आप उनसे बारता नहीं करना चाहते हैं बारता करने के और भी तरीके हो सकते हैं आप वीडियो कंफिरेंसिंग के जरी ये बारता कर सकते हैं बारता नहीं करने के बहाने बहुत सारे हो सकते हैं जिस बहानों को आप लोग पालन कर भी रहे हैं, यहां तक बता दे कि आप बार-बार सिख्षकों से अपील करते रहे हैं, अच्छी बात है, अपील करने चाहिए, लेकिन क्या उस अपील में आपने कभी लिखा है, कि सिख्षकों पर हुए करवाई को हम लोग वापस लेते है और सिख्षक अपने कार्ज में चले जाएं, किसी भी सरकार को निर्देश दिया है, कि आप कमचारियों का बेतन न काटे, तो आपकी समेदना यहां भी मर गई, क्योंकि आप करोना आवर में, करोना जब से लोगड़न हुआ है, उसके बाद का पैसा आपने क्यों नहीं दि लेकिन जो इस्तितिय भी बनी हुई है सिख्षक के सामने भुकमरी की, जिस वज़ा से आज संतावन सिख्षक साथियों ने खोया है, वह सवाल बन करके खरा हो चुका है, बिहार के उन आम जनता के सामने, बिहार के राजनीती करने वाले के सामने, और तमाम जो सिख्षक के परतनीदी हैं उनके सामने विधायक मंत्री संत्री जितने भी हैं उनके सामने यह बहुत बड़ा सवाल है जिसका जवाब उन्हें ढूनना पड़ेगा बहुत गिने चुने MLC के द्वारा ही बिरोध किया जा रहा है लेकिन अधिकतर लोग की चुपी कहीं न कहीं हम सभी को बोलेने पर मज़ूर कर रही है और सिक्षक जब तक मौन हैं तभी तक आपकी सत्ता बनी हुई है इस बात को भी आपको समझने की ज़ुद है मेरा निवेदन है कि आप लोग आपकी सरकार इस सिक्षकों को अपमानित और ज्यादा न करें नहीं तो इसके परिणाम दुर्गामी हो सकते हैं या मेरा कोई चेताबनी नहीं है बलकि एक निवेदन है और इस वीडियो के माध्यम से हमाम सिच्षकों को कहना चाहते हैं कि आपसी जो एकता है उसको आप ल आज ना सिर्फ सिच्षक समाज रो रहा है बलकि आम जनता भी आपके कुकृत्यों से परिसान हैं हम लोगे देखा है कि बहुत सारे सिच्षक सब्जी की दुकान लगा रहे हैं और जो सिच्षक मर गए हैं उनके बारे में ही पता लगाया तो उसमें से अधिक्तर सिच्षक चुकि आपकी मांसिक यतना को सहन शके और आपकी मांसिक यतनाओ को वो बरदास करना सके जिस वज़ा से उन्हें ब्रेम्रेज हुआ उसके बाद बहुत सारे सिच्षकों को हट auch away साध्य साck जो परिवार की जो पोसन की समेश यह उनके पास थी कहीं न कहीं उसकी जिम्मेदारी थी उस वजय से हाट एक हुआ ब्रेयन हम्रेश हुआ तो इसके जिम्मेदार कौन है मैं तो श生ड़ा perksu कम लगाता हूं किसके जिम्मेदार कहीं न कहीं पिहार सरकार हैं क्योंकि उन्हें अगर समय पर बेतन दिया गया होता अगर उन्हें समय पर हरतार समाप्त करा दिया गया होता ताल आपको फरवाई 2020 से सुरू किया गया है लेकिन जो सिचको का आंदोलन है वह जुलाई से ही सुरू हो चुका था यहां आंदोलन पूरी गति के साथ चलता हुआ आ रहा था लेकिन सिर्फ और सिर्फ सिक्षकों से पता नहीं बिहार सरकार की क्या दुस्मनी है और क्या उनकी सोच है क्या उनकी मंसा है आज तक हम लोगों को समझ नहीं आया और सिख्षकों से सिख्षक संणठनों से संहर समयन समीति से बार्टा करना उच्ची तक नहीं समझा यह एक बहुत बड़ा संदेश समाज को जाता है एक तरफ आप सिख्षकों को समान देने की बात करते हैं हम किये हैं, हम ही करेंगे की बात करते हैं, वहीं उन सिक्षकों को एक चपरासी से भी गया गुजर बेतन मान देते हैं, आप क्या समझते हैं, चपरासी से ज़्यादा बेतन देते हैं सिक्षकों को, नहीं, बिल्कुल नहीं, यह तक चपरासी का भी बेतन उस नियोजे सिक्ष तो आप कौन सा समान दे रहे हैं, ये मुझे समझा आज तक नहीं आया, इस तरीके का समान का हम लोगों ने कभी नहीं सोचा था, आप कभी दिल्ली में जाकर के अपनी सरकार, अपनी एजुकेशन, विभाग की जो ब्यवस्थाएं हैं, उनका बखान करने दिल्ली पहुंजा जाते हैं, लेकिन कभी आपने सोचा है कि दिल्ली की ब्यवस्थाएं क्या हैं, दिल्ली की जो ब्यवस्थाएं हैं उस ब्यवस्था का आप के पास चववन्नी भी नहीं है। और ड्यू टू सरकार, क्योंकि वहाँ भी वही स्थित्था पहले भी, लेकिन वहाँ सरकारे बदली, वहाँ बिवस्था बदल गई, सिक्षक वही हैं, यहाँ भी सिक्षक वही रहेंगे, बिवस्थाएं बदलनी पड़ेगी, और आम सिचकों से भी अपील है, आम जनता से भी अपील है, कि अगर यहाँ कि सिच्षक विवस्था अच्छा करना चाहते हैं, तो वैसे ही सरकार का चुनाव करना पड़ेगा, जो अच्छा विकल्ब के रूप में सामने आएं, सिच्षक का बढ़तरी करें, सिच्षकों का मान मर्यादा करें, यूरोपिय कंट्री में जा करके देखिए नितिसवाबू, वहाँ पर एक सिच्षकों का बेतन जो हैसा आईएस से भी ज़्यादा बेतन मिलता है, यह मानता हूँ कि उसकी क्वालिफिकेशन सबसे ज़्यादा और उच्छ रखी गई है, लेकिन कोई बात नहीं, वहाँ पहुच रखने के बाद भी लोग वहाँ आईएस बनने से ज़्यादा सिच्षक बनना पसंद करते हैं, बहुत सारे सवाल हैं, सवालों की कमी नहीं हैं, बहुत सारे बात हैं, जिसको रखने के करण में यह वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा, इसलिए मैं कम सब्दों में अपनी बातों को यहां रखा हूँ, और कुल मिलाकर मैंने यह कहा है, कि संबेदन हिंता सिच्षकों को न बताएं, सिच्षक खुद संबेदन सील हैं, संबेदना उनके पास कुट-कुट कर भरा हुआ है, जो हर्ताल में रहते हुए भी जो सिच्षक आपके समाज सेवा में, आपके करोना के वारियर्स के रूप में कार्ज किये हैं, लेकिन आप उसकी कोई भी बात नहीं सुनना चाहते हैं, क्या आपके पास बात करने के लिए समय नहीं, बिल्कुल आप बात कर सकते थे, वीडियो कर्मेर्सिन से कर सकते थे, लेकिन आपने बात करना उचित ही नहीं समझा, इनी सारी बातों के साथ मैं अपनी बातों को यह समाप करता हूँ, और कुछ सवालात जो हमेशा कोचोटेंगी, कि समझादन सील और समझादन हीन, कौन है, कौन नहीं है, यह आम जनता तै करेगी, हम या आप नहीं तै करेंगे, यह आम जनता ही तै करेगी, कि कौन समझादन सील है और कौन समझादन हीन है, एक तरफ एक मिर्तिव उस पर समेदनाब की प्रकट होती है दुसरे तरफ संतावन सिचकों की मिर्तिव के बाद भी आपकी कोई समेदनाब प्रकट नहीं होती है यह बहुत ही बराद दुर भाग की बात है धन्यवाद